नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube चैनल फार्मा फैक्ट में। आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में बात करेंगे, वायरल इन्फेक्शन से होने वाला बुखार और जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उससे होने वाले बुखार में क्या क्या डिफरेंस है और कौन से बुखार में, कौन सी सर्दी जुकाम में आपको कौन से टैबलेट का उपयोग करना चाहिए, किसमें antibiotic का उपयोग करना चाहिए, इन सब के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। सबसे पहले बात करते हैं वायरल इन्फेक्शन के बारे में, जो आपको किसी मौसम के चेंज होने के दौरान होता है। जब आपको सर्दी से गर्मी में एंटर करते हो तो भी आपको सर्दी जुकाम के साथ कई बार बुखार हो जाता है, तो उस स्थिति में भी चांसेस रहते हैं कि वो आपको वायरल बुखार हो रहा होगा, क्योंकि उस समय वायरस का प्रकोप ज़्यादा होता है जब कोई मौसम चेंज हो रहा होता है। जैसे कई बार बारिश का मौसम आने लगता है तो उस स्थिति में आप भीग जाते हो तो आपको कुछ बुखार जैसी प्रॉब्लम होने के, खांसी की प्रॉब्लम भी हो जाती है, तो वो एक प्रकार से वायरल इन्फेक्शन आपको हो सकता है, वायरल बुखार वो हो सकता है। तो उस स्थिति में भी आपको क्या करना चाहिए कि जो आपको एंटीवायरल मेडिसिन है उनका ट्रीटमेंट लेना चाहिए, न कि antibiotic. कई बार क्या होता है कि कॉमन यूज़ में जो आपके घर में antibiotic होती है वो आप वायरल बुखार में भी उनका उपयोग कर लेते हो तो वो आपके लिए घातक साबित हो सकती है, क्योंकि ज़्यादा antibiotic का उपयोग करोगे तो आपके पेट में कई तरीके की समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो जब अब भी आपको वायरल बुखार हो, वायरल इन्फेक्शन से बुखार हो, तो उस समय आपको antibiotic का उपयोग नहीं करके जो वायरल की मेडिसिन है उसका ही उपयोग करें, और बुखार है तो साथ में आप पैरासीटामोल का उपयोग डॉक्टर की सलाह के अनुसार कर सकते हो। इसके अलावा बात करते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन की। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में क्या होता है, जब भी आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो वो गले से शुरू होने की संभावना ज़्यादा रहती है, जिसमें आपको गले में दर्द, गले में खराश से वो स्टार्ट होता है और, और धीरे धीरे वो बुखार में तब्दील हो जाता है। तो उस स्थिति में भी आपको आ, क्या करना चाहिए कि डॉक्टर की सलाह के अनुसार उस स्थिति में भी आप जो हैं वो antibiotic का उपयोग कर सकते हो। जो दूसरी मेडिसिन है उसके साथ में आप antibiotic का उपयोग केवल जब आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तभी करना है। वायरल इन्फेक्शन में आपको जो antibiotic है उसका उपयोग करने से बचना है, क्योंकि ज़्यादा antibiotic आपके लिए हानिकारक साबित हो जाती है, पेट की समस्या होती है, किसी लोगों को चक्कर भी आ सकता है, और ओवरऑल मेडिसिन है कोई अच्छी बात नहीं है, तो वो आपकी किडनी को भी थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट कर सकती है। इन सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। जब आपको वायरल है तो antibiotic का उपयोग नहीं करना। जैसे अभी सीज़न चल रहा है, ये मार्च का महीना है, तो इसमें मार्च स्टार्टिंग से ही ऐसी बीमारी अभी चल रही है कि वायरल इन्फेक्शन सभी को हो रहा है, खांसी, सर्दी, जुकाम, ऐसे छोटे छोटे जो प्रॉब्लम है वो लगभग हर घर में एक दो पेशेंट आपको ऐसे देखने को मिल सकते हैं। तो इस वायरस का आपको ध्यान रखना है और सचेत रहना है। वायरस जब ये फैल जाए तो आपको ये मास्क वगैरह का उपयोग कंटिन्यू करते रहना है ताकि वायरस एक दूसरे से ट्रांसमिट न हो सके। इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।